दोस्तों ipl 2023 के ऑक्शन से पहले सभी टीमों के Replacement players की घोषणा हो चुकी है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Replacement players के पहले लिस्ट की। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले जो प्लेयर हैं सनराइजर्स हैदराबाद के पूर्व कप्तान केन विलियमसन, और केन विलियमसन को सनराइजर्स हैदराबाद ने अपने स्क्वाड से रिलीज कर दिया। अब इनकी रिप्लेसमेंट में ऑक्शन में बेन स्टोक्स को सनराइजर्स हैदराबाद टारगेट करने वाली है। बेन स्टोक्स को अगर खरीदने में कामयाब हो जाती है तो सनराइजर्स हैदराबाद के अगले कप्तान बेन स्टोक्स बन सकते हैं। जबकि दूसरा जो नाम है डेविन ब्रावो। डेविन ब्रावो जो पिछले कई सालों से चेन्नई सुपर किंग के लिए खेलते हुए आए हैं, वो ipl 2023 के ऑक्शन से पहले चेन्नई सुपर किंग ने डेविन ब्रावो को रिलीज कर दिया। अब इनकी रिप्लेसमेंट में चेन्नई सुपर किंग ऑक्शन में सैम करन को टारगेट करने वाली है। अगर सैम करन को ये टीम खरीदने में नाकामयाब होती है तो फिर ये टीम सिकंदर रजा को टारगेट करके अपने स्क्वाड में शामिल कर लेगी डेविन ब्रावो की रिप्लेसमेंट में। तीसरे जो प्लेयर हैं पंजाब किंग्स के पूर्व कप्तान मयंक अग्रवाल। मयंक अग्रवाल को रिटेंशन प्रोसेस में पंजाब किंग्स ने रिलीज कर दिया। अब मयंक अग्रवाल की रिप्लेसमेंट में ऑक्शन में सैम करन को टारगेट करने वाली है और पंजाब किंग के पास पर्स बैलेंस भी काफी ज्यादा हाई है। अगर सैम करन को ये टीम खरीदने में नाकामयाब होती है तो ये टीम बेन स्टोक्स या फिर कैमरन ग्रीन के साथ जा सकती है। और पंजाब किंग के पास ऑलरेडी ओपनिंग के तौर पर जॉनी बेयरस्टो, शिखर धवन मौजूद हैं। वहीं चौथे जो प्लेयर हैं जेसन होल्डर। जेसन होल्डर को लखनऊ सुपर जायंट्स ने रिलीज कर दिया। अब जेसन होल्डर की रिप्लेसमेंट में Lucknow super giant Cameron Green को ऑक्शन में टारगेट करेगी और कैमरन ग्रीन को अपने टीम में शामिल कर देते। और इस टीम के पास, अ, थर्ड या फोर्थ डाउन पे बैटिंग लाइनअप उतना बेहतर नहीं है, तो कैमरन ग्रीन 3 या 4 नंबर पर लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए बैटिंग कर सकते हैं। पांचवें जो प्लेयर हैं केरॉन Pollard. जैसे कि केरॉन Pollard ने रिटायरमेंट ले लिया है, अब मुंबई इंडियंस को एक बेहतरीन ऑलराउंडर की तलाश है, तो केरॉन Pollard की रिप्लेसमेंट में मुंबई इंडियंस डेविन ब्रावो को टारगेट करके अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहेगी। तो केरॉन Pollard की जगह डेविन ब्रावो मुंबई इंडियंस के लिए ipl में खेलते हुए नजर आ सकते हैं। छठे जो प्लेयर हैं शार्दुल ठाकुर, और शार्दुल ठाकुर का ट्रेड हो चुका है। दिल्ली कैपिटल्स अभी कोलकाता नाइट में शुमार हो चुके हैं। अब शार्दुल ठाकुर की रिप्लेसमेंट में दिल्ली कैपिटल जॉय रूट को टारगेट करके अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहेगी। तो जॉय रूट शार्दुल ठाकुर की जगह IPL 2023 में दिल्ली कैपिटल के लिए खेलते हुए नजर आ सकते हैं। तो दोस्तों इनमें से आपका फेवरेट खिलाड़ी कौन सा है और आपको क्या लगता है किस प्लेयर को कौन सा प्लेयर रिप्लेस करेगा, आप हमें comment करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.